Hello everybody, welcome to mystic world 1111। ये आप लोगों की collective reading है और आज हम करने जा रहे हैं you versus them reading. Next 48 hours में आपके इस कनेक्शन में क्या हो सकता है, क्या आपके पर्सन कोई एक्शन ले सकते हैं next 48 आवर्स में, क्या पॉसिबिलिटी है आप लोगों के कनेक्शन में, ये हम जानेंगे। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, ये रीडिंग सबके लिए ओपन है और बिल्कुल timeless है। जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत से पहले मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। सबसे पहले हम आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे और सिक्स कार्ड्स हम लेंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। बल्कि आज हम एट कार्ड्स ले लेते हैं, एट कार्ड्स आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। सो, सबसे पहले हमारे पास है sensitivity, manifestation, choice, evil eye, फिर है हमारे पास true love, divine timing, pause and betrayal. So maybe आपके पर्सन अब चॉइस लेने से डरते हैं, अब आप लव को चूज़ करने से डरते हैं। मे बी पहले उनको हर्ट किया गया था, उनके ट्रस्ट को तोड़ा गया था। सो राइट now आप लोग सेंसिटिव हुए हुए हैं एनर्जी से। इसका ये मतलब हो सकता है, ये भी हो सकता है कि ये कनेक्शन आपका आपका वीक स्पॉट बन चुका है, आपकी कमज़ोरी बन चुका है। आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं और आपसे कहा जा रहा है कि डिवाइन टाइम में हर चीज़ हो रही है और डिवाइन टाइम में होगी, बट इस वक्त आप लोगों का कनेक्शन एक पॉज में है, रुका हुआ है। और आप लोगों के कनेक्शन में प्रोग्रेस शायद इसलिए भी नहीं हो रही बिकॉज़ कोई ईवल आई है, आप लोग शेयर कर रहे हैं बहुत ज़्यादा किसी के साथ या बहुत ज़्यादा शेयर करने लग जाते हैं आप अपनी हर बात, और इस वजह से भी चीज़ें ख़राब होती हैं। सो एक तो अगर ईवल आई का आपको शक है, आपने शेयर नहीं करना है किसी से कुछ भी। सो इस वक्त आप लोगों का कनेक्शन रुका हुआ है, चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही हैं, but this is true love. आप और आपके पर्सन में भी आप दोनों एक दूसरे से ट्रूली बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, बट ये ट्रू लव की वाइब यहाँ पर है। और मे बी कोई डिसीजन लेना है आपके पर्सन ने या आपने, और ये डिसीजन बहुत इंपॉर्टेंट है आ, आप दोनों की लाइफ के लिए। सो, देखते हैं कि आपकी क्या है फीलिंग्स आपके पर्सन के लिए, करंट फीलिंग्स, फिर आपके पर्सन की देखेंगे आपके लिए, और फिर हम देखेंगे कि next 48 आवर्स में क्या हो सकता है। सो, ये कार्ड्स आप देख लीजिए आपसे कैसे रेजोनेट करते हैं। अब हम आपकी फीलिंग्स देखने लगे हैं। उप्स, सो आई फील कि आप लोग सेंसिटिव भी हुए हुए हैं और थोड़े से एग्रेसिव भी आजकल। लेट्स सी क्या आता है। आपकी करंट फीलिंग्स हमारे पास है एट ऑफ कप्स। हम्म, डाउन है आप लोग आजकल। टू ऑफ वॉन्ड्स, यस आपको डिसीजन लेना है कोई, ये चॉइस का कार्ड इसीलिए आया, आपको कोई चॉइस लेनी है या डिसीजन लेना है कुछ ना कुछ। टू ऑफ पेंटिकल्स में भी दो लोग हैं जिनमें से आप चूज़ कर नहीं पा रहे हैं। द मून और ये हिडन है, and then king of wands. Okay, so right now, अच्छा यहाँ पर Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn, ये स्टार साइंस हैं। अभी आगे हम और कार्ड्स निकालेंगे, लीब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस भी आ जाएगा। आपने एनर्जीज पे फोकस्ड रहना है, अगर एनर्जी मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है, स्टार साइंस पर आपने फोकस नहीं करना है। सो, जहाँ तक आ, मुझे नज़र आ रहा है आपकी एनर्जी, आपकी फीलिंग्स, आई रियली फील कि आप इस वक्त सेटिस्फाइड नहीं हैं इस कनेक्शन से। नो डाउट आपको बड़ा आ, लगाव है, आपको बड़ा पैशन है आपके अंदर आपके पार्टनर के लिए, बड़ा स्पार्क है, लेकिन आप प्रैक्टिकल होकर भी सोच रहे हैं चीज़ों के बारे में, आप नीडी नहीं हैं। आई रियली फील कि आप प्रैक्टिकल होकर सोच रहे हैं कि मेरी ज़िंदगी के लिए क्या ठीक है, मुझे वो डिसीजन लेना है। आप इमोशनल भी हैं, आपको प्यार भी बहुत ज़्यादा है, ट्रूली आपने प्यार भी किया है, बट आप इस वक्त प्रैक्टिकल होकर ज़िंदगी में चलना चाहते हैं, विच इज़ गुड। आप आ, आपने बहुत इंतज़ार किया है ऑलरेडी। आई फील कि अब आप कोई डिसीजन लेना चाहते हैं कि मुझे अब फ़ैसला लेना है मेरी ज़िंदगी में, मैं उस पॉइंट पर हूँ जहाँ पर मुझे अब फ़ैसला लेना है, मुझे टाइम वेस्ट नहीं करना है, मुझे किसी और का भी टाइम वेस्ट नहीं करना है, मुझे रियलिटी को एक्सेप्ट करना है, मुझे पता होना चाहिए कि ये मेरी रियलिटी है, मुझे सच जानना है, मुझे क्लैरिटी चाहिए अपनी ज़िंदगी में, मुझे एक नई डायरेक्शन चाहिए, मुझे इस तरह हवा में नहीं रहना है, मुझे अननोन में नहीं रहना है विद दिस मून एनर्जी, मुझे अब क्लैरिटी चाहिए अपनी ज़िंदगी में, मुझे अब फाइनल डिसीजन लेना है अपनी ज़िंदगी में। ठीक है, प्यार मोहब्बत है अपनी जगह पर है, बट मुझे अपनी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ नहीं करना है, मुझे अब अब क्लैरिटी चाहिए अपनी ज़िंदगी में। सो, आप बड़ा लोनली फील करें, एंड आई ऑल्सो फील कि आप एक बड़े स्पिरिचुअल मोड में हैं, आप बहुत स्पिरिचुअल होकर, हम्बल होकर चीज़ों के बारे में सोचते हैं, और जैसे आप ये फील करते हैं कि आपने ज़िंदगी की रियलिटी को जान लिया है कि ज़िंदगी क्या है, और आप बड़े एक डीप मोड में हैं आजकल, डीप डीप थिंकिंग, खुद को अकेला रखते हैं, ज़्यादा लोगों में उठने बैठने का दिल नहीं करता है, बस चुप रहना ज़्यादा, खामोशी से कोई अपना काम करना, अपने रूम में रहना, कुछ इस तरह का मुझे आइसोलेशन नज़र आ रही है बेसिकली। बट वो आइसोलेशन नहीं कहूँगी मैं उसको, आई आई फील कि आप विद इन जा रहे हैं, वो आइसोलेशन नहीं है, वो बस ये है कि जैसे ज़िंदगी की हकीकत को जैसे आप कह रहे हो कि मैंने समझ लिया है। I don't know ये मैसेज किसके लिए है, बट ये मैसेज आ रहा है किसी के लिए। सो I feel कि आप प्रैक्टिकल होकर चलना चाहते हैं, आप कोई फाइनल डिसीजन लेना चाहते हैं, आप बस इस तरह हवा में नहीं रहना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके पास क्लैरिटी हो कि ये होना है या नहीं होना है, राइट right? आपको एक क्लियर आंसर, एक क्लैरिटी चाहिए आपको। आप डिसाइडिंग फेज़ में, आप कोई बड़ा फैसला लेना चाह रहे हैं अपनी ज़िंदगी के बारे में। मुझे ऑनेस्टली स्पीकिंग राइट now आप लोग मुझे uh, मुझे नहीं नज़र आ रहा कि आप लव पर फोकस्ड हैं। आपका दिल या तो बहुत सैड हो गया, बेजार हो गया, या आपको आप ये सोच रहे हैं कि प्यार मोहब्बत कुछ नहीं होता, ठीक है मैंने प्यार किया लेकिन मुझे अब आई ये मुझे सेटिस्फाई नहीं कर रही है सिचुएशन। आपको अप, अपना ये कनेक्शन सेटिस्फाई नहीं कर रहा है इस प्रेजेंट टाइम में। आप इस वक्त ऐसी सिचुएशन में हैं कि जहाँ पर आप कुछ भी फील नहीं कर रहे हैं, आप कुछ फील नहीं हो रहा है आपको, आप I don't know मैं कैसे एक्सप्लेन करूँ इस फीलिंग को। सो, अगर ये एनर्जी आपसे रेजोनेट कर रही है तो कंटिन्यू वॉचिंग, अगर नहीं कर रही है तो फिर आज की रीडिंग आपकी नहीं होगी। बट अभी जो मैं देख पा रही हूँ वो ये है कि आप बहुत एक एक स्पिरिचुअल जर्नी पर हैं। आप लोग, आप कुछ बहुत ज़्यादा सीख रहे हैं, आपकी सोल ग्रोथ हो रही है, लोगों से डिटैच होकर आप बहुत ज़्यादा विद इन जा रहे हैं, सोल सर्चिंग भी कर रहे हैं और आपको किसी चीज़ की फ़िलहाल ख्वाहिश नहीं है। आप ज़िंदगी में करना तो चाहते हैं कि आपका कोई क्लैरिटी मिल जाए, डायरेक्शन मिल जाए, लेकिन आम, आप बिल्कुल एक डिफरेंट जोन में नज़र आ रहे हैं मुझे। सो, मुझे नहीं नज़र आ रहा कि आप अपने पर्सन के साथ चलना चाहते हैं, नहीं चलना चाहते हैं, आपकी क्या लव लविंग फीलिंग्स हैं, क्या है, मुझे नज़र नहीं आ रहा। हाँ, एक स्पार्क उठता है आपके दिल में, एक एक है आपके दिल में उनके लिए पैशन, बट राइट now आप फीलिंग्स में नहीं हैं। सो राइट now आप बिल्कुल एक डिफरेंट जोन में हैं। मैं इतना ही देख पा रही हूँ आप लोगों के लिए। सो, अब हम ये देखते हैं कि आपके पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं। ये तो आपकी थॉट्स हैं, फीलिंग्स हैं। हम ये देखेंगे कि आपके पर्सन की क्या फीलिंग्स हैं। सो, मैं Personal Readings नहीं करती हूँ, बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं, आ, ये बात मेंशन है मेरी हर वीडियो में, डिस्क्रिप्शन में, मैं Personal Readings नहीं करती हूँ। सो, इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक हमेशा होता है, आप लोग चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर अभी फॉलोअर्स बहुत कम हैं इसलिए मैं बहुत ज़्यादा इंस्टाग्राम पर एक्टिव नहीं हूँ। बट I really hope कि जब हंड्रेड के फैमिली हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी तो मैं इंस्टाग्राम पर ज़्यादा एक्टिव हो जाऊँगी, पर्सनल लाइफ भी शेयर करूँगी, uh, अपनी पिक्चर्स भी शेयर करूँगी आपके साथ। सो, आप लोग अगर चाहें तो मुझे इंस्टा पे ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा जिन्होंने नहीं किया है। सो, जब वहाँ पर ज़्यादा फॉलोअर्स हो जाएंगे तो मैं एक्टिव हो जाऊँगी इंस्टाग्राम पर भी। अभी मैं नहीं हूँ ज़्यादा, कभी कभार उस पर मैं कुछ अपडेट कर देती हूँ। सो let's see आपके पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं।
Page of Pentacles, Six of Pentacles, the Emperor, फिर है Nine of Cups and bottom of the deck पर हमारे पास है Queen of Swords. So I feel कि ये आप हैं क्वीन ऑफ सोर्ड्स, जिन्होंने, चाहे आप मेल हो या फीमेल, आपने हेल्दी बाउंड्रीज सेट की हैं या आपने अपने पार्टनर को कुछ कहा है क्लियरली कि मुझे क्लैरिटी चाहिए, मुझे अब you know इस तरह नहीं रहना है। I don't know, आपने कुछ ना कुछ कहा है बहुत क्लियरली उनसे। मे बी आप आजकल उनसे नाराज़ भी हैं, कुछ ऐसा भी मुझे फील हो रहा है। सो, आपके पर्सन की फीलिंग्स तो आपकी फीलिंग्स के बहुत ऑपोजिट हैं। I don't know, आप आजकल उनसे ज़्यादा खुश दिखाई नहीं दे रहे हैं। आप अपने पर्सन के बिहेवियर से, उनकी हरकतों से, एक्शन से खुश दिखाई नहीं मुझे दिए, लेकिन आपके पर्सन के लिए आप उनकी विश फुलफिलमेंट हैं। ये इंसान आप आपके लिए बहुत ज़्यादा फील करते हैं। वो इंसान आपको खुशी देना चाहते हैं, आपके साथ रियल ऑथेंटिक होना चाहते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हैं। I don't know क्या प्रॉब्लम आप लोगों के दरमियान बन रहा है, बट आपके पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए जेन्युइन हैं। ये इंसान आपको सपोर्ट करना चाहते हैं, आपकी सपोर्ट चाहते हैं, इन्वेस्ट करना चाहते हैं इस कनेक्शन पर। आ, हो सकता है कि आपके पर्सन ज़रा स्टबन हैं, कंट्रोलिंग हैं, अपनी मर्ज़ी से चलते हैं, अपनी मर्ज़ी करते हैं। ये एक प्रॉब्लम आप लोगों के दरमियान इस प्रेजेंट टाइम में हो सकता है, बट I definitely feel कि ये इंसान आपको मनाना भी चाहते हैं, आपसे प्यार भी बहुत ज़्यादा करते हैं और आपके साथ चलना भी चाहते हैं। आम, आप उनके लिए you know ये कनेक्शन उन्हें बहुत फुलफ़िल करता है। आपका प्यार, ये कनेक्शन, आप, ये उन्हें बहुत फुलफ़िल करता है। उनके लिए इमोशनल फुलफिलमेंट है ये कनेक्शन और आप। सो, वो नहीं सोचते थे कभी भी कि इतना इमोशनली कोई चीज़ उन्हें फुलफ़िल कर सकती है, because उनकी ज़िंदगी में मे बी हमेशा से ये एक एक आप कह लें एम्प्टीनेस थी, ये खला था कि इमोशनली कभी कोई उनसे इतना अटैच नहीं हुआ, ना किसी ने उन्हें इतना फुलफ़िल किया, इतना प्यार दिया जितना आपने दिया है। सो, ये इंसान भी हैरान और परेशान है कि आजकल आप उनसे बिल्कुल डिटैच से हुए हुए हैं, लॉस्ट हैं आप। आपके पर्सन ये चीज़ फील कर रहे हैं कि आप लॉस्ट हैं, आप उनसे कनेक्ट नहीं कर रहे हैं। सो, वो आपके लिए कुछ करना चाहते हैं जिससे ये आप आपकी एम्प्टीनेस ख़त्म हो, जिससे ये आपका गुस्सा या आपकी तकलीफ़ कम हो। वो जानते हैं कि उन्होंने कॉज़ की है ये पेन, ये तकलीफ़, मे बी आपका टाइम बहुत ज़्यादा वो ले चुके हैं ऑलरेडी। तो किसी ना किसी अंदाज़ में ये इंसान कहीं ना कहीं उनकी वजह से आप ड्रेन हुए हैं, आज इस पॉइंट पर हैं। बट ये कोई बुरा पॉइंट नहीं है आपकी ज़िंदगी का, कि because आपकी सोल ग्रोथ हो रही है, आप चेंज हो रहा है आपकी ज़िंदगी में कुछ, आप लर्न कर रहे हैं, आप स्पिरिचुअलिटी के एक नेक्स्ट लेवल पर जा रहे हैं, कॉन्शियसनेस के एक नेक्स्ट लेवल पर जा रहे हैं आप। सो, आपकी अंडरस्टैंडिंग में इजाफ़ा हो रहा है, आपका ज़ाया नहीं हो रहा है ये सब टाइम। सो, आपके पर्सन आपकी ये स्ट्रगल, आपका ये चेंज सब अंडरस्टैंड कर रहे हैं और इसी वजह से ये इंसान ये सोच रहे हैं कि मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए, मुझे इस इंसान को सपोर्ट करना है, मुझे इस इंसान को खुशी देनी है, मुझे इसको ऐसे नाराज़ नहीं छोड़ना है, मुझे इसको इस तरह तकलीफ़ नहीं देनी है। और उनसे अफोर्ड नहीं हो पा रहा, आपकी नाराज़गी उनसे बर्दाश्त नहीं होती because उन्होंने हमेशा आपको लविंग अंदाज में देखा है।
हमेशा उन्होंने आपका प्यार पाया है। सो जब आप नाराज़ होते हैं, सैड होते हैं, सख्त सख्त बातें करते हैं, उन्हें बड़ा दुख होता है और तकलीफ़ होती है उन्हें। वो चाहते हैं आपको खुशी देना, आपकी हैप्पीनेस चाहिए है उन्हें। सो वो कोशिश करेंगे, उनकी इंटेंशंस मुझे लग रही हैं, वो कोशिश करेंगे रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए, स्टैंड लेने की कोशिश करें, आपके लिए कुछ करना चाहते हैं, बेसिकली एफर्ट करना चाहते हैं आपके लिए। सो देखते हैं क्या एफर्ट करेंगे। नेक्स्ट 48 आवर्स में आपके पर्सन की फीलिंग्स क्या हो सकती हैं, क्या वो कोई एक्शन लेंगे आपके लिए, क्या कर सकते हैं नेक्स्ट 48 आवर्स में, क्या पॉसिबिलिटी है। So we have wow action number 17, फिर है हमारे पास द वर्ल्ड नंबर 29। सो यहाँ पे मुझे ट्रैवल नज़र आ रहा है कुछ लोगों के लिए, अगर लॉन्ग डिस्टेंस है, एक साइकिल कंप्लीट हो रहा है। I definitely feel कि ये न्यू बिगिनिंग है। नेक्स्ट 48 आवर्स में आप लोगों के दरमियान एक नया स्टार्ट हो सकता है, आपके पर्सन कोई एक्शन ज़रूर लेंगे। और मुझे ज़्यादा ये ट्रैवल के हवाले से नज़र आ रहा है, मुझे ये भी नज़र आ रहा है कि आप दोनों की मुलाकात हो सकती है। ये इंसान आपको मिलने का कह सकते हैं और मिल कर फेस टू फेस मामले को हल करने की कोशिश करेंगे, आपको मनाने की कोशिश करेंगे। लेट्स सी क्या पॉसिबिलिटी है और नेक्स्ट 48 आवर्स में आपके पर्सन क्या एक्शन ले सकते हैं, क्या हो सकता है नेक्स्ट 48 आवर्स में। सो, हमारे पास है deep knowing and mending number 52 and number 43। So I really feel कि आपके पर्सन एक्नॉलेज करते हैं अपनी मिस्टेक्स को विद डीप नोइंग, अंडरस्टैंड करते हैं और ये भी अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि आप आजकल लॉस्ट हैं, वही बात जो मैं पहले कर रही थी। सो ये इंसान अपनी गलती मान लेंगे, ये इंसान हील करना चाहते हैं इस कनेक्शन को with this mending card. So इसका क्लियरली यही मतलब आ रहा है, ये इंसान आपसे सुलह करना चाहते हैं। और नेक्स्ट 48 आवर्स में काफ़ी लोगों के लिए पॉसिबिलिटी है आपके पर्सन आपसे बात करेंगे, आपसे कम्युनिकेट करेंगे और हील करना चाहेंगे इस कनेक्शन को, आपको मनाएंगे। बेसिकली जो भी आप कह रहे हैं वो मान लेंगे आपकी बात। आपने अगर उनसे कुछ कहा हुआ है कि मुझे मेरे लिए ये करो या ये करना पड़ेगा, आई फील कि आपके पर्सन ने मान ली है आपकी बात, वो मान जाएंगे आपकी बात, वो आपसे कहेंगे। Oh, oh, oops, oh my God, we have make the effort. Wow, action, make the effort. So I feel कि इससे ज़्यादा हमें क्लैरिटी और क्या मिलेगी कि ये इंसान एफर्ट करेंगे। Give your relationship a chance. Wow. So clearly, clearly इस कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है वर्क ऑन योर पार्टनरशिप। ये इंसान आपसे एक और चांस मांगेंगे, डेफिनेटली एफर्ट करेंगे आपके लिए। नेक्स्ट 48 आवर्स में ह्यूज पॉसिबिलिटी है कि ये इंसान आपसे बात करेंगे, आपको मनाएंगे। जो भी आपने उनसे डिमांड की थी, जो भी उन्होंने आपने हेल्दी बाउंड्री सेट की थी, इंसान एक्सेप्ट करेंगे आपकी बात को, मानेंगे अपनी मिस्टेक को, आपसे एक और चांस मांगेंगे। क्लियरली मुझे ये नज़र आ रहा है।
दो और कार्ड्स इसमें से लेंगे, फिर आपके लिए गाइडेंस लेंगे। सो, आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये इंसान कोई एक्शन लेंगे next 48 आवर्स में। We have a new start is coming. Wow, so इससे ज़्यादा और क्या क्लैरिटी हो सकती है। And then a personal issue reaches resolution, full moon in Cancer, और ये है न्यू मून। सो कुछ लोगों के लिए हो सकता है न्यू मून पर चीज़ें बेहतर हो जाएं। मून साइकिल्स हो सकता है अफेक्ट करते हों आपको, आप नोटिस कीजिएगा कैसे अफेक्ट करते हैं। सो, एक नया स्टार्ट ऑब्वियसली जैसा कि हमें नज़र आ रहा है अगले 48 आवर्स में आप लोगों के दरमियान हो रहा है, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। सो पॉजिटिव रहें, जितना पॉजिटिव रहेंगे आप उतनी जल्दी ये मैनिफेस्ट होगा। बट अगर next 48 आवर्स में कुछ लोगों का नहीं भी होता है, I do feel के आने वाले वक्त में इन नियर फ्यूचर चीज़ें बैलेंस हो जाएंगी, ठीक हो जाएंगी। अगर आपने अपनी एनर्जी से रेजोनेट किया है, इस रीडिंग से अगर आपने रेजोनेट किया है, अपनी फीलिंग्स से किया है, तो आपके लिए ये मैसेज है कि अगर next 48 आवर्स में ये इंसान आपको नहीं भी मनाते हैं तो इन नियर फ्यूचर चीज़ें ठीक हो जाएंगी। और काफ़ी लोगों के लिए I do feel कि आपके पर्सन next 48 आवर्स में कोई ना कोई एक्शन ज़रूर लेंगे, आपसे बात ज़रूर करेंगे। We have time, you are trying too hard, give it time. So आपने कोशिश नहीं करनी है ना, आपने फोर्स करना है किसी चीज़ को, कुछ नहीं करना आपने, don't try, बस आपने टाइम देना है चीज़ों को। And next, the past is now behind you, release it and embrace new possibilities. A new path is now available to you, follow it with faith. So अगर जब ये आपके पर्सन आपसे बात करेंगे, कम्युनिकेट करेंगे, तो पास्ट की बातों पर उनसे डिस्कशन ना कीजिएगा। पास्ट गुजर चुका है, उसको भूल जाएं और नए पाथ पर चलें, फेथ के साथ, यकीन के साथ फॉलो करें इस नए पाथ को। पुरानी बातों के बारे में सोचते रहेंगे तो आगे नहीं बढ़ पाएंगे और प्रॉब्लम्स आपके वहीं के वहीं रहेंगे। सो पुराने इश्यूज़ को डिस्कस मत कीजिएगा जब वो आपको मनाएंगे। सो we have yes, ये इंसान ऑब्वियसली कोई एक्शन ज़रूर लेंगे next 48 आवर्स में, नो नीड टू वरी। बहुत खूबसूरत मैसेज है ये भी। सो, आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, चीज़ें अच्छी डायरेक्शन में जा रही हैं, पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रही हैं, आपने परेशान नहीं होना है। सो, ये इंसान डेफिनेटली एक्शन लेंगे next 48 आवर्स में। अब हम आपके येस और नो पे आने लगे हैं। आप अपना येस और नो क्वेश्चन अपने जहन में रख लीजिए। साथ आपके लिए लेटर्स और नंबर्स होंगे, आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है, life path number, house number, car number. So शुरू करते हैं येस और नो क्वेश्चन से। उप्स, हमारे पास है F six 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 eight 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 five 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 X W eight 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 S P. So आपका आंसर आया है maybe, it's a maybe.
Next हमारे पास है nine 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 A U U X, number four U C F H Z L A two. Next is E E F L five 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 seven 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 two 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 eleven eleven. Next है A E five I A R X Z J L T M H X. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.